इंडिया नी एविएशन हिस्ट्री नो सौथी डार्केस्ट डे ए गईकाले हतो सौथी जूना मा जूनी प्राइवेटली ओंड एरलाइन एटले के जेट एर्वेज ए गईकाले फाइनली ट्विटर उपर अनाउंस करियो के लोको एमना डोमेस्टिक अने इंटरनाशनल रू दीदू एना विशे आजे आपने वाद करीशू तमार उस्वागत्चे मारू नाम चे गुंज ठककर अवे आपने आना कारणों मा जहिए एपला जेट एर्वेज नो दुख दर्द भर्यों छिल्ला एक वरस विशे वाद करीशू चालू करीशू एप्रिल थी एप्रिल ब दे आजार ने सत्तर माँ छस्सो ने बे करोड रूपयानों प्रोफित हतू जेट ने अने मार्च महिनावा सउत्थी पेल्ली वखत सेलरी लेट आपवानी सिस्टम जालू थैती जेट मां आगडवधीसू ओगस्ट बे आजार अडार मां बद्धा करमचारियों नो पगार 25 टका कापवानों प्रस्ता हूं मुख्यों ओगस्ट माज वाद करिये तो डीजी सी ए इटले के डाइरेक्टरेट जन्रल अफ सिवील एविएशन ने जेट एर्वेज नी स्कूरूटी नी करवानू कि दो किया एमना फाइनांशियल क्रेडिबिलिटी अजू स्टेबल छे जेट है जे तेर सो ने तेविस करोड रूपिया हतु सप्टेम्बर बेजार अडार मां जहिए तो इंकम टैक्स नी रेड पड़ी जेट मां अने एक फ्लाइट मां कैबिन प्रेशर ना प्रोब्लेम ना लिदे 30 लोको घायल थाया था ओक्टोबर बेजार अडार मां चे एमनो स्वभावबू कंट्रोलिंग है एटले टाटा नी जोडे जे डील थावानी अती एक एंसल थे एती आतनी जोडे पन एमनो स्टेक 24 तका थी वधारे वधारवानी वाथ हती एपन डील आगण ना वधी सकी एमा भी कारान आज निकडियों घणा लोको नू सेलरी पन बाकी आती पाइलेट्स नी ए सैलरी ओक्तोबर मां एवु केवा मां आयू के मार्च बेहाजार ने ओगनिस सुधी सैलरी पूरी कर से डिसेंबर बेहाजार अडार मां फ्लाइट्स तो अजू कैंसल थावानी चालू जहती साथ गल्फ रूट पन कैंसल थाया फेबरुर 2000 ने ओगनिसमा जेट ना फाउंडर नरेश गोयल अने एमना वाइफ अनिता 25 मी मार्चे ये बननेवे राजी नामू आपफू पडियू जैनी सामें SBI अनाउंच करियू के 500 करोड रुप्या नू एक इमर्जनसी कैर पैकेज जेट ने इस्यू कर से एप्रिल 2009 निसमा आई जूर थाई अने एना कारणे 70 एप्रिले 8,500 करोड रुप्या ना देवा साथे 22,000 एम्प्लोईस धरावतू जेट एर्वेजे येमना बद्धा रूट्स बंद करी दी था अटली जूनी एर्लाइन्स अटला बदा एम्प्लोईस साथे अटला एक्स्पिरियंस साथे केम बन्थेई गई एना कारणों हो तमारी साथे शेर करी सावे अना मेंली पांच कारण हाता सौथी पेल्लू क्रेजी स्पेंडिंग अने एना पाईसा एलोकोई बेहजार ने चोमा बावीस वाइडबोडी एरक्राफ्ट खरी दीने इंटरनाशनल रूट्स माटे ओफकर्स अने बेहजार ने साथ मा एयर सहारा चाओँजार पांसो करोड रूपिया मां खरी दियू जे मां बद्धी कैश एलोकोई पताई का स्पाइस जेट अने इंडिको जेवी बजेट एरलाइन्स नी कॉंपिटिशन मा जेट एर्वेज ना भाव सस्टेनज ना करी सक्या बेहजार पंदर मा जे 25.5 टका मार्केट शेर हा तो जेट एर्वेज नो ए बेहजार ने अधार मा पंदर पॉइंट पांच टका आवी ग पंदर मा रूपियो तो घगड तो घगड तो खूब नीचे पहुँची गयो तो अने क्रूड नो भाव मी आसमान पहुची गयो तो आ बन्ने कारण ना लिधे ओपरेटिंग कोस्ट बहु जूची थाई गई जेट एर्वेज नी आने प्रोफित मा गाबडा पड़वा ल इटले कदाच एम ने एक आरण सर एककच टीम राखवानू मन्त है हुँचे पण एनलिस्ट एवू कहे छे के अगर अनी बन्नेवनी टीम अलग अलग राखी होत तो कदाच बन्नेव एरलाइन पोत-पोता ना रीते प्रोफित करती होत पाच मों पॉइंट छे फेलियर तो जेट एर्वेज हजू पन चालू रही सकेत पन अमा पन नरेश्च भाई गोयल नो आ स्वभाव एमने नड़ियो एवू मने लागी रही हुचे कारण के एती आदे पन 24 टकाथी एमनो स्टेक वधार्यों ने टाटा सांस जोडे भी जे डील चालती ती ए डील मा भी पन कस्सु आगडवतियू ने आ हता पांच पॉइंट जेना लिदे जेट एर्वेज बन थवा निक अगार पर आई गई छे हुँ अगर मारू नान पन याद करू तो मारी पेल्ली एर जर नी जेट एर्वेज मा आती अनने त्यारे जेट एर्वेज अगर तमने याद होई तो आशा राखू छू के जेम छेल्ला 21 वरसमा बार एरलाइन बन थे गई छे जेमा थी पांच एरलाइन तो 2012 थी बन थे चे 2012 मा किंग फिशर बन थे ती तमने याद होई तो एमा आ लिस्ट मा जेट एर्वेज नू नाम एड ना थे जेट एर्वेज ने रिवाइव करे तो लाइक करो कमेंड करो शेर करो सब्सक्राइब करो आने वी टीवी गुजराती डॉट कॉम जोवानू ना बूल सो थेंक यू